हेलो गाइस, स्वागत है आपका Boruto two blue vortex की एक और थ्योरी वीडियो में। आज हम जो कोड की आंख पे स्कार है उससे स्टार्ट करते हैं कि ये स्कार आया कैसे। तो जैसा कि कोड ने चैप्टर में मेंशन किया है कि वो दो साल से बोरुटो का पीछा कर रहा है, मतलब टाइम स्किप के एक साल बाद से वो उसका पीछा कर रहा है। It means कि बोरुटो को ट्रेनिंग करते हुए वन ईयर ऑलरेडी हो चुके थे। तो अगर स्कार कोड को स्टार्टिंग में मिला है तो जरूर कोड दो साल पहले बोरुटो और sasuke से मिला होगा। और इस सिचुएशन को कंसीडर करना कि कोड टाइम स्किप से पहले टेन टेल की आर्मी को रेडी कर रहा था और इसीलिए वो किसी पे भी उस टाइम अटैक नहीं कर सकता था। मतलब कि एक साल में उसने टेन टेल की आर्मी को पूरी तरह से कंट्रोल करना सीख लिया होगा और तभी उसने बोरुटो को ढूंढना स्टार्ट किया होगा। और क्योंकि कोनोहा के साथ साथ सारे विलेज sasuke और बोरुटो को मारना ही चाहते थे तो कोड को ये एक बहुत बढ़िया अपॉर्चुनिटी दिखी होगी, क्योंकि अब बोरुटो की हेल्प करने वाला कोई नहीं था। और हाँ, अगर आप भूल गए हो तो कोड बोरुटो को कावाकी समझता है, क्योंकि टाइम स्किप से पहले जब आइडा ने कोड को छोड़ा था तो कोड का प्रॉमिस वहीं पे खत्म हो गया था। वो कावाकी का सबसे बड़ा दुश्मन बन गया था। और अब क्योंकि बोरुटो कावाकी से स्विच हो चुका है तो इसीलिए कोड सबसे पहले बोरुटो को मारना चाहता है, जिससे ये चीज तो बिल्कुल ही क्लियर है कि कोड पे भी सबकी तरह ओमनीपोटेंस का असर हुआ है। और अब वो टेन टेल की आर्मी के साथ बोरुटो और sasuke पे अटैक करता है और अपनी वही पुरानी चाल चलता है। पहले आर्मी की मदद से दोनों को थकाता है और फिर खुद जंग के मैदान में उतरता है, पर अभी भी वो अपने लक्ष्य में कामयाब नहीं हो पाता। और यही वो पहली सिचुएशन बनती है जहां कोड को स्कार मिला हो सकता है, जो कि मोस्टली चांसेस है कि sasuke ने दिया होगा, क्योंकि एक साल में बोरुटो इतना स्ट्रांग नहीं हुआ होगा कि विदाउट लिमिटर्स वाले कोड को डायरेक्ट स्वॉर्ड से हिट कर सके। पहले sasuke ने बोरुटो की निंजा ट्रेनिंग पे फोकस करा होगा और उसके बाद कभी वो स्वॉर्ड ट्रेनिंग पे आया होगा, और इसीलिए ज्यादा चांसेस है कि sasuke ने ही वो स्कार कोड को दिया है। तो ये थी पहली पॉसिबिलिटी। और अगर कोड और बोरुटो की फाइट कभी बाद में हुई होगी तो ये हो सकता है कि ये स्कार बोरुटो ने दिया हो और टाइम स्किप के बाद वो उसी स्कार पे अपने पैर रखकर खड़ा हुआ था, जो कि बहुत ही ज्यादा कोड के लिए तो शर्मनाक बात थी। और या फिर अगर मैं इस स्टेटमेंट को मानूं जो कि बोला गया था कि कोड के लिमिटर्स रिमूव होने के बाद वो जिगेन से भी ताकतवर है, तो यार उसके लिए बोरुटो और sasuke दोनों को ही मारना बहुत आसान हो गया होगा, क्योंकि जब sasuke के पास रिनेगान था तो भी वो जिगेन के सामने कुछ नहीं था। और जब ऐसा हुआ होगा कि दोनों मरने की कगार पे होंगे तो ऐसे टाइम में कौन आता है बोरुटो को बचाने? हाँ हाँ गेस करो, मोमोशिकी। जी हाँ, तो मोमोशिकी पहले भी ये बोल चुका है कि अगर अब बोरुटो मरा तो वो भी साथ में मर जाएगा और इसीलिए वो बोरुटो को कभी मरने नहीं देगा। और ये सारी बातें हमें एपिसोड 293 में भी देखने को मिली थी। तो अगर बोरुटो यहाँ मरने वाला था तो डेफिनेटली मोमोशिकी ने बोरुटो को बचाया होगा और मोमोशिकी ने ही कोड को स्कार दिया होगा। एक बात और बोल देता हूँ, जब से आइडा ने कोड को छोड़ा है ना, कोड की हालत किसी गली के कुत्ते से ज्यादा देखने को नहीं मिली।
जो कोई आता है पेल के चला जाता है। भाई उसके लिमिटर्स रिमूव हुए हैं, स्ट्रॉन्ग दिखाओ ना, हर जगह पिटते ही जा रहा है। किशिमोटो सर जी रहम करो बेचारे पे। और अब किशिमोटो ने मेरी बात सुन ली और स्टोरी में आ गया है चेंज, और वो है कि कोड ने sasuke को मार दिया है। तो ये चीज पता नहीं कंफर्म होने वाली है या नहीं, पर थ्योरी है तो वीडियो बना रहा हूँ। थ्योरी के अकॉर्डिंग कोड और sasuke की फाइट में कोड जीत जाएगा, पर sasuke की डेथ के बारे में मैं श्योर नहीं हूँ। इस फाइट में sasuke दो तरीके से हारा जा सकता है। फर्स्ट कि कोड ने उसकी शारिंगान आइस छीन ली हो और जो स्कार वाली आइस है वो उसमें शारिंगान यूज कर सकता होगा। और सेकंड कि हाँ sasuke मर चुका है, क्योंकि किशिमोटो सर ने तो कह दिया है ये सीरीज बोरूटो की है, नरूटो कैरेक्टर्स को नर्फ तो करना ही था, पर फिर भी मुझे लगता है कि sasuke जिंदा है और बिना आंखों के बोरूटो ने उसे कहीं पे छोड़ दिया है। और रही बात कोड के शारिंगान यूज करने वाली बात की, तो ये सच भी हो सकती है, क्योंकि ज्यादातर लोग सभी अपने खतरनाक आइस को क्लोज ही रखते हैं जिससे उनका चक्रा सेव हो सके। जब तक डिफिकल्ट सिचुएशन नहीं आती वो उसे ओपन नहीं करते, जिसको आप बोरूटो से रिलेट करके भी समझ सकते हो। जैसे कि बोरूटो भी अपनी जोगान आइस को कभी ओपन नहीं करता और ज्यादातर जब वो कार्मा यूज करता है तभी वो जोगान आइस को ओपन करता है, जिससे कि चक्रा सेव रहे और वो जल्दी ना थक सके। तो सेम सिचुएशन कोड के साथ भी हो सकती है, वो भी अपना चक्रा सेव कर रहा होगा। खैर ये तो नेक्स्ट चैप्टर में पता चल ही जाएगा जब कोड, कावाकी और बोरूटो की फाइट स्टार्ट होगी। इसके अलावा बस एक ही और पॉसिबिलिटी बचती है इस कार के बारे में कि जैसे टाइम स्किप से पहले कोड टेन टेल पे अपने क्लॉ मार्क लगाकर उनसे अपनी आर्मी बना रहा था, तो वो सोल्जर्स उस समय कोड के कंट्रोल में नहीं थे और वो कोड पे ही अटैक कर रहे थे। तो ये भी पॉसिबिलिटी है कि उन्हीं सोल्जर्स ने कोड को स्कार दिया है। कोड पूरी आर्मी को संभालते संभालते उनका शिकार हो गया होगा और जब उसने एक साल में उन पे पूरी तरह से काबू कर लिया तो वो बोरूटो को हंट करने के लिए निकल गया। तो इसी के साथ आज की थ्योरी वीडियो होती है एंड। जल्दी मिलेंगे हिमावारी और आइडा के ओमनीपोटेंस की वीकनेस से रिलेटेड थ्योरीज के साथ। तो जब तक के लिए बने रहे, चैनल पे न्यू हो तो सब्सक्राइब करें, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें। जल्दी मिलते हैं अगली वीडियो में। Thanks for watching.